हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हेलो biology में। आज हम पढ़ेंगे human reproduction के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, मानव एक सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है और सेक्सुअल reproduction एक एडवांस मोड ऑफ reproduction है। इस reproduction में कई सारे इवेंट्स जो हैं वह शामिल होते हैं, जैसे कि वह इवेंट्स हैं gametogenesis, insemination, fertilization, implantation, gestation and parturition. ये जो इवेंट्स हैं इनको पूरे करने की प्रक्रिया के बाद एक सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म जो है उसका जन्म होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर गैमेटोजेनेसिस की। गैमेटोजेनेसिस यानी कि गैमीट्स फॉर्मेशन। सेक्सुअल reproduction का सीधा सीधे नाता गैमीट फॉर्मेशन से है। एक स्त्री है और एक पुरुष है, उन दोनों के अंदर गैमीट्स का फॉर्मेशन होता है अलग-अलग। पुरुष के अंदर जो गैमीट्स प्रोड्यूस होते हैं उसे हम कहते हैं स्पर्म्स अथवा शुक्राणु, या नॉर्मल हम उसे मेल गैमीट्स भी बोलते हैं। वहीं जो स्त्री है, मादा है, उनके अंदर जो गैमीट्स उत्पन्न होते हैं उन्हें हम कहते हैं अंडाणु, एग या फिर ओवम, और नॉर्मली हम उनको फीमेल गैमीट्स भी कहते हैं। तो ये एक बहुत ज़्यादा प्रथम चरण है सेक्सुअल reproduction का, और ये हमें हर आ, उस व्यक्ति में देखने को मिलता है, उस जीव में देखने को मिलता है जिसके अंदर जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस होता है। मानव में ये प्रक्रिया जो है वो प्यूबर्टी एज के साथ स्टार्ट होती है, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा स्टेप आता है वो होता है इंसेमिनेशन का। स्पर्म और एग का फॉर्मेशन तो पुरुष और स्त्री में होता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं इंसेमिनेशन की, इंटरकोर्स के दौरान पुरुष के जो गैमीट्स हैं यानी कि जो मेल गैमीट्स हैं वो फीमेल बॉडी के अंदर ट्रांसफर होते हैं और अंदर जाकर वह ओवम की तलाश करते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? इंसेमिनेशन। इसके बाद जो नेक्स्ट इवेंट आता है वो है fertilization. Male gametes female body के अंदर एक निश्चित स्थान पर पहुंचते हैं जिसे हम कहते हैं फिलोपियन ट्यूब। वहां पर एग जो है वह उन्हें मिलता है, यानी कि ओवरी से एग जो है वह फिलोपियन ट्यूब में आता है। अच्छा, फीमेल की बॉडी से हमेशा, human फीमेल की बॉडी से हमेशा महीने में सिर्फ एक ही एग रिलीज होता है, जबकि एक साथ मानव पुरुष जो है वो स्त्री के अंदर एक साथ लाखों की संख्या में स्पर्म्स को एंटर कराता है। यहाँ पर एक स्पर्म, लाखों स्पर्म्स में से एक स्पर्म जो है वो उस एग के साथ फ्यूज करता है। क्या करता है? वो उस एग के साथ फ्यूज करता है और एक नई सेल का निर्माण होता है इन दोनों के फ्यूजन से, जिसे हम कहते हैं जाइगोट।
यही जायगोट आगे जाकर जब इसमें डेवलपमेंट होता है तो वो एक हँसते खेलते बच्चे के रूप में स्त्री के शरीर से जन्म लेता है। ठीक है, अब फ्यूजन हो चुका, फर्टिलाइजेशन हो चुका, इसके बाद जो नेक्स्ट इवेंट आता है, जो नेक्स्ट स्टेप है, वह है इम्प्लांटेशन। जाइगोट में थोड़ी बहुत ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट होते हैं और वो ब्लास्टोसिस्ट में बदल जाता है और फिर ये वहां से फैलोपियन ट्यूब से ट्रेवल करता हुआ यूट्रस पर तक पहुंचता है और फिर माता के यूट्रिन वॉल से जाकर अटैच हो जाता है। इसको हम कहते हैं इम्प्लांटेशन। इम्प्लांटेशन के बाद जो नेक्स्ट इवेंट है वो है गेस्टेशन। इसमें क्या होता है, इम्प्लांटेशन के बाद एम्ब्रियोनिक जो डेवलपमेंट होता है वो स्टार्ट हो जाता है और धीरे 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 वो एक मानव के बच्चे की शेप लेने लगता है और फिर समय आता है पार्टीशन का। यहाँ पर देखो क्या हुआ था, गैमीट के फ्यूजन से लेके फर्टिलाइजेशन से लेके जो बच्चे के जन्म के बच्चे के जन्म में लगभग नौ माह का समय लगता है। इस दौरान जो वो एक जाइगोट है वो पूरा एक बच्चे में डेवलप हो जाता है और समय पूरे होने के बाद माता को लेबर पेन उठते हैं और उसके बाद बच्चे का जन्म होता है। तो बच्चों, यह था पूरा human reproduction जो हमने छोटे से वीडियो में डिस्कस किया। हम इन स्टेप्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे वन बाय वन। तो बच्चों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।